नमस्कार दोस्तों, गुरुवार के दिन ब्रहस्पती भगवान की आराधना की जाती है, उनकी कृपा से व्यक्ति को जीवन में सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ती होती है, जिन लोगों पर विश्नु जी का हाथ होता है, ऐसे लोगों के जीवन में कोई भी तकलीफ नही एसे में आपको बता दें कि भगवान विश्णू को प्रसन्न करने के लिए तुलसी सबसे सरल उपाय है। तो अगर आप भी भगवान विश्णू को खुश करना चाहते हैं, तो आज हम इस वीडियो में आपको तुलसी के कुछ ऐसे उपाय बताएंगे, जिनहें करने से आपकी हर इच्छा पूरी हो सकती है। अगर आप किसी खास काम के लिए गुरुवार के दिन बाहर जा रही हैं, तो अपने साथ कोई पीला रुमाल ले जाना ना भूलें। इससे विश्णू जी की आप पर कृपा होगी। इससे आपको कारे में सफलता जरूर मिलेगी। बता दें कि पीला रंग भगवान विश गुरुवे नमह मंत्र का 108 बार जाप करें। इससे किस्मत के बंद दर्वाजे खुल जाएंगे। इसके अलावा अगर आप शादी के लिए रिश्टा पक्का करने जा रहे हैं, तो गुरुवार के दिन जाएं और घर से कोई पीले रंग की मिठाई खा कर जाएं। ऐसा कर गया उदेह होता है और दिन भी अच्छा जाता है। जिन लोगों का ब्रस्पती ग्रह कमजोर है, उन्हें गुरुवार के दिन अपने दाहिने हाथ में केले के पेड की जड़ बांधनी चाहिए। आप चाहें तो पुखराज रत्म भी पहन सकते हैं। गुरुवार के दिन जिश्टों में मिठास घोलेगी। जिवतिश के अनुसार अगर आप किसी काम की शुरुवार के दिन कर रही हैं, तो अपनी जिब में थोड़ा चने की दाल रख लें। इससे काम में सफलता की आसार बढ़ जाते हैं। माननेताओं के अनुसार ब्रहस्पती देव को प्रस इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रही हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राए क कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।